Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। आ, आज जो वीडियो बनाऊंगी वो Divine Masculine की करंट एनर्जी के ऊपर वीडियो बनाऊंगी। और ये चैनलिंग मुझे सुबह पाँच बजे जब मैं मेडिटेशन कर रही थी तभी हुई थी, और जो भी मुझे दिखाया गया उस मेडिटेशन में वो मैं आपको बताऊंगी, जिसमें डीएम की करंट एनर्जी है। और ये आप में से बहुत सी डीएफ ज़रूर रेजोनेट करेंगी, या जो भी कलेक्टिव में एनर्जी चल रही है, बहुत ज़्यादा रीयूनियन की एनर्जी जो मुझे पिक हो रही है, और ये रीयूनियन की ही एनर्जी है, ठीक है। और ये जो सॉन्ग भी मुझे चैनल हुआ है वो भी मैं बताऊंगी कैसे हुआ है और कौन सा सॉन्ग है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आपके काउंटर पार्ट हैं, ठीक है, वो मुझे माफ़ी मांगते हुए नज़र आ रहे थे। मैं मेडिटेशन कर रही थी और क्लियर मुझे दिखाया जा रहा था कि डीएम बहुत ज़्यादा गिड़गिड़ा रहे थे और डीएफ से माफ़ी मांग रहे थे, और उनकी लाइफ में जो कुछ हुआ है उसको वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, या जो आपने आपके साथ गलत किया है उन सब चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे हैं इस टाइम Divine Masculine, ठीक है। इतनी प्यारी एनर्जी निकल के आ रही थी उस टाइम में, और यकीन नहीं, यकीन मानिएगा, मैं मतलब मेडिटेशन कर रही हूँ, मैं इतना रो रही हूँ, मेरे आंखों से आंसू इतना निकल रहे हैं, मैं समझ ही नहीं पा रही हूँ ये हो क्या रहा है। तो फिर बाद में मुझे समझ में आ गया कि ये कलेक्टिव में डीएम की एनर्जी है जो डिवाइन मुझे चैनलिंग करा रहे हैं, ठीक है। तो वो जो कुछ वर्ड थे उस टाइम चैनलिंग के टाइम जो मुझे पिक हुए वो ये थे कि तुमने मुझे बदल दिया। मतलब अभी तक मेरी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा बेकार थी, बहुत ज़्यादा ख़राब थी, ऐसे लोग थे जो मुझे गलत रास्ते पर लेकर जा रहे थे, बहुत परेशान था अपनी लाइफ में, ठीक है। और गलत लोगों को चुना, गलत रास्ते पे गया, एक तुम थी जिसने मुझे बदल दिया, ठीक है। तुमने मजबूर कर दिया बदलने पे, तुमने दूर रह के मुझे वो एहसास दिला दिया प्यार का जो आज तक कोई नहीं दिला पाया। जो मेरे करीब हैं, मुझे देख सकते हैं, मुझे सुन सकते हैं, उन्होंने कभी मेरी कदर नहीं की, मुझे प्यार का मतलब नहीं सिखाया, बट तुमने इतने प्यार से, इतना अच्छे से इनर वर्क करके, खुद की हीलिंग करके मुझे एहसास दिलाया कि आखिर प्यार क्या है। देखिए, इस जर्नी में डीएम डीएफ को पूरी तरीके से बदलते हैं और डीएफ डीएम को पूरी तरीके से बदलती है। तो पहले मैं चैनलिंग की ही बात करूं तो उस टाइम में डीएम बार बार मुझे यही चैनलिंग हो रही थी, तुमने मुझे बदल दिया, कि प्यार जो मैं अभी तक प्यार एक सेक्स को प्यार समझता था, रिलेशनशिप को प्यार समझता था, और इंटीमेट होना ही सिर्फ प्यार है या फिज़िकल होना ही सिर्फ प्यार है, नहीं, ये प्यार नहीं है। एक जो प्यार का एहसास होता है, जो दिल से फील होता है, वो आज मैंने फील किया है तुम्हारे लिए। तो बहुत खूबसूरत एनर्जी थी और उस एनर्जी में मेरे आंसू इतने निकल रहे थे और डीएम ऐसे गिड़गिड़ा रहे थे, माफ़ी मांग रहे थे। तो ये आप लोगों के लिए एक साइन है कि डीएम आपसे फॉरगिव की एनर्जी में आपके पास वापस आ सकते हैं, आपको उनको फॉरगिव करना है, ठीक है। बहुत प्यार से एक्सेप्ट करना है, बहुत चीज़ों को संभाल के चलना है, किसी तरीके का आपको ईगो नहीं दिखाना है, कोई फाइट नहीं करनी है। ये कलेक्टिव डीएफ की, कलेक्टिव डीएम की एनर्जी है, ठीक है। तो आज तक जो ईगो था मेरा वो कोई नहीं तोड़ पाया, वो तुमने तोड़ा। आज तक मैंने लोगों को झुकना सिखाया है, पर तुमने मुझे झुका दिया प्यार के आगे। मंदिर के आगे अगर कोई मुझे झुका पाया है तो वो हो तुम। ईश्वर पे जो मेरा विश्वास नहीं था, अगर उस पर कभी मेरा आ, अभी जो मेरा विश्वास आ रहा है या मैं अंदर से विश्वास कर पा रहा हूँ, वो तुम्हारी वजह से कर पा रहा हूँ। मैं इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा रन करता था, ठीक है। और मैं खुद देख रहा हूँ अपनी लाइफ में चेंज, जो तुम्हारे ना होते हुए चेंज आ रहे हैं। तुम्हारी एक प्रेजेंस इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है जो मुझे पल पल तुम्हारी याद दिला रही है। और जो मुझे साइन भी मिल रहे हैं, तो डिवाइन जो साइन दे रहे हैं वो ये हैं कि डीएम को आपके नाम की सिंक्रोनिसिटी बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है। चाह कर भी आपको इग्नोर नहीं कर पा रहे हैं, चाह कर भी आपको माइंड से निकाल नहीं पा रहे हैं। और ड्रीम भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, मतलब जहाँ जहाँ मैं जा रही हूँ तो ये चीज़ें मुझे सुनाई दे रही हैं ड्रीम के थ्रू, या नाम जो डीएम को बार बार दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है, या खुद से ही बोल रहे हैं। तो जब वो अपना मन अपने आप भी नाम बोल रहे हैं तो उनके दिल में एक एक अजीब सी फीलिंग आ रही है, वहीं पे एकदम से रुकते रुक से जा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें इस टाइम कलेक्टिव में आपके काउंटर पार्ट के साथ हो रही है, ठीक है। और ये चीज़ें मुझे मॉर्निंग में मेडिटेशन के टाइम हुआ। उसके बाद then मैं फिर से मेडिटेशन में बैठी, मेडिटेशन किया, तो उसके बाद एक लाइन मतलब जैसे नहीं, जैसे माइंड पूरा गर्दन पकड़ लिया, जकड़ गई पूरी गर्दन, और बिल्कुल साफ वाइट कलर की एक लाइन थी जो जो लिखा हुआ था, तूने ज़िंदगी में आकर मेरी ज़िंदगी ही बदल दी, ठीक है। और ये मुझे एकदम सॉन्ग है कि एक ये सॉन्ग भी है ऐसा कुछ, ठीक है। जब मैंने वो सॉन्ग सर्च किया तुरंत, तो उसमें भी जो सॉन्ग निकल के आया वो था, जो मैंने सॉन्ग का टाइम देखा उसमें भी टाइम हो रहा था five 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 and time, ठीक है। तो मैं बिल्कुल कंफर्म हो गई कि ये चैनलिंग है, बहुत प्यारा सॉन्ग है। आप वीडियो पे मत जाइएगा, उस सॉन्ग के लिरिक्स सुनिएगा, एक एक शब्द को सुनिएगा जो डीएम के हैं आपके, ठीक है, जो डिवाइन ने मुझे चैनलिंग कराई है। और उसमें जो टाइमिंग है वो तो मैंने आपको बता दिया। और एक ये साइन है कि डीएम की ज़िंदगी पूरी तरीके से बदल रही है। वो तो बदल ही रहे हैं, उनकी ज़िंदगी भी पूरी तरीके से बदल रही है, जो वो इस सॉन्ग के थ्रू आप तक पहुंचाना चाह रहे हैं। आपका काउंटर पार्ट का जो हायर सेल्फ है वो आपको मैसेज दे रहा है कि यस मैं बदल रहा हूँ, मैं चेंज हो रहा हूँ, आप बहुत अच्छे से इनर वर्क कर रहे हो खुद पर, ठीक है। और ये उन्हीं के लिए है जो डीएफ अभी स्टक नहीं है अपनी जर्नी पे, कमिटमेंट दे चुकी हैं अपनी एनर्जी को, और सॉरी अपनी ट्विन फ्लेम जर्नी को क्लेम कर चुकी हैं, अपने डीएम को क्लेम कर चुकी हैं, ठीक है। वही डीएफ के लिए ये है। बट जो डीएफ अभी भी स्टक है अपनी जर्नी में, और आप लोग जानते हैं जो सेशन भी चल रहा है अभी, आ, मैंने ट्विन फ्लेम कंफर्मेशन का और डीएम का कंफर्मेशन का सेशन भी रखा हुआ है इस टाइम में कि आप कंफर्म करें और अपनी जर्नी बिल्कुल भी डिले ना करें, क्योंकि जब तक आप कंफर्म नहीं होंगे कि मैं ट्विन फ्लेम जर्नी में हूँ भी या नहीं हूँ, या डीएम मेरा ये है भी या नहीं है, तो आपके पर्सन भी डिले करेंगे जर्नी में, वो भी स्टक रहेंगे, उनकी भी अवेकनिंग नहीं स्टार्ट होगी। बहुत सी डीएफ और डीएम ऐसे हैं कि डीएफ की बात ही करूँगी, डीएम का तो नहीं, डीएम तो आपसे पीछे ही आते हैं। आपको पता चल गया है आज और आप छः महीने तक डाउट की एनर्जी में ही जी रहे हो, सात महीने हो गए आपको अभी तक डाउट है ट्विन फ्लेम जर्नी पे, या एक साल हो गया कि मैं हूँ भी या नहीं, और डीएम पे भी डाउट हो रहा है, ठीक है। और उधर ये भी आपको वीडियो भी आप खूब देख रहे हैं, ये देख रहे हैं कि डीएम की अवेकनिंग हो गई है, रीयूनियन होने वाला है, और आप ये फिर ये भी चीज़ें अपने मन में ला रही हैं कि रीयूनियन तो हो नहीं रहा है अगर मैं हूँ जर्नी में, ठीक है। लॉजिकल प्रैक्टिकल बहुत ज़्यादा हो रहे हो, ऊपर से इनर वर्क भी नहीं कर रहे हो और इन सब चीज़ों में फंसे हुए हो, तो ये अवेकनिंग का साइन नहीं है, क्योंकि अभी आपने ही अपनी जर्नी को कमिटमेंट नहीं दिया है, आपने ही क्लेम नहीं की है अपनी जर्नी, ठीक है। तो उनकी अवेकनिंग कैसे हो जाएगी? फिर आप लोग जज करते हैं कि अरे ये सब झूठ होता है, फेक होता है, ठीक है। तो बिल्कुल क्लियर होइए अपने माइंड से और इस जर्नी में आकर स्टक मत रहिए और बिल्कुल भी डाउट मत लाइए अपने अंदर, क्योंकि आप डाउट के एनर्जी में जिएंगे, आपका पार्टनर भी डाउट के एनर्जी में ही रहेगा। आप भी अवेकनिंग को नहीं समझ पा रहे हो तो आपका पार्टनर भी अवेकनिंग को नहीं समझ पाएगा। आप ही इस रिलेशनशिप को नहीं समझ पा रहे हो, आपका पार्टनर भी रिलेशनशिप को नहीं समझ पाएगा। आप जर्नी के अभी फर्स्ट स्टेप आपने नहीं बढ़ाया है तो आपका पर्सन तो बिल्कुल जीरो पर है, समझ रहे हैं ना। तो ये आपको बढ़ाना है कदम आगे, तभी वो पीछे पीछे आएंगे। आपको रोना धोना नहीं है। छः महीने हो गए, एक साल हो गया, आप स्टक हो, ये चीज़ें कंफर्म नहीं है तो आप अपनी जर्नी कंफर्म कराइए, अपना डीएम कंफर्म कराइए और अपनी जर्नी में आगे बढ़िए, ठीक है। ये मैं आपके ही फ़ायदे के लिए कह रही हूँ ताकि आपका जर्नी जल्दी से कंप्लीट हो, आप अपना सोल पर्पस जल्दी से जल्दी करें, आप अर्थ की वाइब्रेशन बढ़ाएं, पॉजिटिविटी जो आपके आसपास हैं उनको दें, खुद को भी दें, अपने डीएम को भी हील करें, ठीक है। दूर रहकर उनकी तरफ बिल्कुल मत जाइए। तो अगर आपको सेशन लेना है, आप किसी से भी सेशन लीजिए, बट अपनी जर्नी कंफर्म कराइए और अपना ट्विन फ्लेम जर्नी भी कंफर्म कराइए और कमिटमेंट दीजिए, ठीक है।
तो आज की जो चैनलिंग है वो भी रियूनियन की ही चैनलिंग है। बहुत प्यारी चैनलिंग आज हुई है मॉर्निंग में मुझे, ठीक है। आप लोग उस सॉन्ग को सुनिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूँगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।